अब पाकिस्तार की क्या नहीं मोदी कैबिनेट में हुआ सबसे बड़ा फैसला भारत के पड़ोसी मुलक और आतन के दोस्त कहे जो आने वाले पाकिस्तान को ले कर अब तक की सबसे बड़ी खबर सामने आई है प्रधान मंत्री नहींद्र बोदी ने कैबिनेट बैटक में एक बड़ा फैसला ले लिया है पाकिस्तानी सीमा पर भारत सडकों का जाल बिचाने वाला है ये जाल छोटा मोटा नहीं बलकी बाइस सो असी किलोमीटर लंबा हुगा बीजेपी के दिगज नेता का हुआ निधर देश के पहारी राजु हिमाचल प्रदेश से सबसे बड़ी खबर सामने आई जो अधर्मशाला में मंगलवार को बीजेपी के पूर्वनेता राकेश चौधरी की मौत हो गई थी यही नहीं अब उनकी पत्नी को गंभीर हालत में अस्पताल में भरती करा गया है बताया जो रहा है कि उनकी पत्नी ने कथत तोर पर जहरीला पदात खा लिया है आ रहे तीन एस्ट्रॉइड प्रत्वी पर मचवा सकते हैं तबाही नासा ने जारी की चेतावनी आस्मान से धर्ती पर तबाही मच सकती है जिहां जिसे लेकर अलवट जारी क्या गया है आस्मान में धर्ती की और से एक साथ तीन एस्ट्रॉइड आ रहे हैं यह एस्टरोइट की स्पीड तकरीबन 32,000 किलो मिटर बताई जा रही है अमेरिकी अंतरिक्ष एजंसी नासा ने इस बारे में एक चेतावनी भी जारी की है MPC की बैटक के बाद UPI में बड़ा बदला भार्टी रिजव बैंक के गवर्नर शशिकांत दास ने आज UPI 123 पे के लिए लेंदेन की सीमा 5,000 रुपे से बढ़ा कर 10,000 रुपे और UPI Light Wallet की सीमा को 2,000 रुपे से बढ़ा कर 5,000 रुपे करनी की घोशना की है बाजार आखरी सत्रों में फिसला सेंसेक्स निफ्टी गिरावट के साथ बंद बुदवार को टीशेरो वाला बेंचमार्क सूचकांक BSE सेंसेक्स 167 अंक तूटकर 81,467 पर बंद हुआ दूसरे और निफ्टी तकरीबन 31 अंक गिरकर 24,981 पर बंद हुआ हेडलाइन्स की बाद आगे वणियों से पहले आज की वाइरल वीडियो सी आपको रूबरू करवा देते हैं दरसल उतरप्रदीश के लखीमपुर खीरी में भारती जन्ता पार्टी के विधायक योगेश वर्मा के साथ मारपीत कमामला सामने आया है हैरान करने वाली बात तो ये है कि पुलिस के सामने ही विधायक जिपिट गए और पुलिस खड़ी खड़ी देखती रही दरसल बड़्चस्व को लेकर बिजेपी सदरविधायक और बार अधिवक्ता संक्य अधक्ष के बीच हाथा पाई हो गए दोनों पक्ष आमने सामने आगए मारपीत का वीडियो सोचल मीडिया पर भी जम कर वाइरल हो रहा है वही पुलिस कर्मियों ने बीच बचाओ कर दोरों लोगों को अलग किया वही तनावपुर्ण महौल देखते हुए पुलिस स्वोर्स तैनात कर दिया गया है इसके लाबा चले रुख करते हैं हमारी खास रिपोर्ट की ओर कल हर्याडा में बीचेपी की जीत होई तो जम्मू कश्मीर में हार भी होई ऐसे में सवाल उठ रहा है कि इस हार का क्या खामियाजा बीचेपी को भुगतना होगा तो आपको बिता दे कि अब जम्मु कश्मीर इस बीजेपी की हार कर सबसे बड़ा नुकसान उसके राजनीतिक प्रभाव पर पड़ेगा जम्मु कश्मीर में विधान सभा की सेटों के कमी से पार्टी की शेत्रे नीतियों को लागू करना मुश्किल हो जाएगा इससे जम्मु कश्मीर में शेत्रे दलों को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और वे सरकार गठन में महत्यपुर्ण भूमिका निभा सकते हैं मैं बिजेपी के हार से राज्य में धार्मिक और शेत्रे धुरुवी करण के स्थिति भी बदल सकती है पार्टी ने अकसर हिंदू बाहुले शेत्रों में अपनी पकड़ को मजबूत किया था लेकिन आब इसे मुस्लिम बाहुले और अन्य शेत्री मद्दाताओं के साथ तालमेल बिठाने की जरूरत पड़ेगी इसे बीजेपी की रास्टी राजनीती पर भी असर पड़ सकता है क्योंकि ये संदेश जाएगा कि पार्टी का धार्मिक धुरुवी करण का एजंडा शेत्र में विफल हो गया है इतना ही नहीं बिजेपी ने जम्मू कश्मीर में विकास कारियों पर विशे जोड दिया था जिसमें आधारबूत संरचना का निर्माण निवेश को बढ़ावा देना और परेटकों को आकरशित करना शामिल था इस हार के बाद इन विकास कारियों के गतिधी में हो सकती है क्योंकि नई सरकार की प्रात्मिक ताइब इन हो सकती है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जम्मू कश्मीर में विजेपी की हार का राज़्टी इस तर पर भी बड़ा संदेश जाएगा ये हार आगामी चनाओं के लिए पार्टी के प्रदेशन और रड़नीतियों पर पुनर्विचार का संकेत हो सकती है पार्टी को देश के अने राज्यों में भी अपने समर्थन आधार को मजबूत करने के आविश्कता होगी जा पर विपक्ष की चनाओती बढ़ती दिख रही है यानि कि देखा जाए तो जमू कश्मीर की हार के बाद विजेपी के लिए अब सबसे बड़ी चनाओती ये होगी कि वो विपक्ष में रहकर किस प्रकार अपनी स्थिती को और मजबूत करती है और शित्र में अपनी खोईवी लोगपरियता को वापस बाती है इसके लिए पार्टी को इस्थानी मुद्दो पर फोकस करना होगा और जमू कश्मीर की जनता के साथ बहतर समबाद इस्थापित करना होगा अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि BJP इन चुनौतियों का सामना कैसे करती है और भविश्च्र में अपनी स्थिती को कैसे सुधारती है फिलाल इसे के साथ रुख करते हैं अगली रिपोर्ट की ओर अर्विन के जिवाल इन दिनों आजाद हैं वो बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं हर्याणा को जमू कश्मीर में भी उनको अच्छे परिडाम क्याज थी मगर अफसोस है कि उनको वो पूरी तरीके से उनकी पूरी लुटिया डूप चुकी है हर्याणा में आमादमी पार्टी प्रमुगदल के रूप में नहीं उभर पाई है लेकिन उसने कुछ सीटों पर अपनी उपस्तिती आवश्य दर्ज कराई है मगर खांस बात तो ये है कि पंजाब और दिल्ली में शासन करड़े वाली आमादमी पार्टी को हर्याणा विधानसभा चुनाओं में जबरदर जटका भी लगाए ये नतीज़े दिल्ली विधानसभा चुनाओं से कुछ मैने पहले ही आए कॉंग्रेस से गडबंधन करने में दिक्कत आएगी क्योंकि उसने हर्याणा में ज़ाधा सीटे मागी थी कॉंग्रेस ने उसे एक भी सीट नहीं दी हर्याणा में आपने 89 सीटों फर प्रत्यासी उतारे थे राजिय में बिजेपी ने 48 सीटों पर जीत दर्स की वहीं कॉंग्रेस की खाते में सिर्फ 37 सीटे आई उधर तमाम दावे करके मैदान में उत्री आमादमी पार्टी का खाता तक नहीं खुला आलम ये रहा कि आमादमी पार्टी का चुनाव बिजेपी के लिए फायदे मन तो कॉंग्रेस को भारी पड़ गया कारण कई सीटे ऐसी हैं जहां कॉंग्रेस सर्फ प्रत्याश्ची बिजेपी के सामने चंद वोटों से हार गए इन सीटों पर आमादमी पार्टी में उसे मार्जिन से अधिक वोट बटो रहे यानि आमादमी पार्टी कॉंग्रेस के लिए वोट कटवा साथ देखा जाए तो हर्याणा के नतीजे आपके लिए इसलिए माइने रखते हैं कि दिल्ली के चुनाव में उतरने पर वोट शेयर कर जिकर कर सकती थी लेकिन चुनाव विशलेशिकों का कहना है कि 2019 जैसी दोरानी की उमीद लग रही है हर्याणा के नतीजे ऐसे समय आए जब अर्विन के इज्रिवाल ने दिल्ली की मुख्यमंत्री की कुरसी छोड़ दी है और अपनी लोग प्रियता पर भरोसा करते हुए कहा कि अब वो ये पत अभी समालेंगे जब अगले साल विधान सबा चुनाव के बाद आप सरकार बनाएगी लेकिन तस्वीर बदल चुकी है दिल्ली में हर्याणा के लोगों के आवादी काफी है और बहुत बड़ी संख्या में लोग सरकारी नौकरियों में हैं और क्यों ना हूँ सरकार और पुलिस प्रुशासने महिलाओं की सुरुक्षा के लिए कई कदम भी उठाए हैं लेकिन वाकई में अगर देखा जाए तो जमीनी इसतर पर इसका असर नहीं दिखाई पड़ रहा है अमरोहा में एक बच्ची पर ऐसेड अटाइक हुआ और वो नहीं बच्ची ऐसे ना जाने कितने मामले रेप और कतल के भी सामने आते हैं लगरा है जैसे हां सामाजिक सनरचना में पित्र सत्तात्मक सोच गहराई से समाई हुई है इससे महिलाओं की प्रती भेद भाऊ और उनकी सोरक्षा के प्रती लापरवाही साबसाब देखने को मिलती है महिलाओं के खिलाफ अपराद के मामलों में अक्सर पुलिस और कानून विवस्था त्वरित कारेवाई नहीं करती है ये सच है जिसे अपरादियों में कानून का डर लगभग खतम हो जाता है गरीब और आर्थिक रूप से कमजगरवर के माहिलाएं अक्सर शोशन और हिंसा का शिकार बनती हैं कुछ मामले सामने आते हैं तो कुछ नहीं आते हैं उसकी भी जानकारी नहीं लगती है योगी सरकार में हजारों प्रयास के जार हैं मगर सब ना काफी है एक अटनाई जैसे की मूँ चढ़ाती है उत्तर प्रदेशन पहिलाओं के खिलाव अपराद को रोकने के लिए एक बहु आयामी दृष्टी कोड की आवश्रक्ता है जिसमें कानूनी सुधार प्रशासनिक मुश्किल ही है और मुश्किल होगा फिलाल ये तो थी खबरे अप तक की खास रिपोर्ट लेकिन उसके अलावा आज कौन-कौन सी खबरे बनी रही चर्चा का विश्र वो भी आपको बिता देते हैं यहां देश और दुनिया की कुछ प्रमुक खबरे हैं विजेपी ने हर्याडा में बड़ी जीत हासिल की जिसके वाद नायप सिंग सैनी ने पीम मोधी से मुलाकात की वही नेशनल कॉन्फरेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने पहले मुख्यमंत्री की नियुक्ती के सून सावानी से साधश्चमल 6% अधिक बारिश के साथ समाप्त हुआ है इसके लाबा आज यूकरेन के राज्ट्रपती जेलेंस्की ने कहा कि उनकी सेना ने प्रमुक मोर्चों पर प्रगति की है जबकि रूस ने जवाबी हमलों की योजना बनाई है वहीं हर्याडा में हा समाजवादी पार्टी ने कॉंग्रिस को बड़ा जटका दिया है यूपी में होने वाले उच्चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी ने दस विधान सभा सीटों में से 6 पर उमीदबार घुशित कर दिये हैं इन में दो वो सीटें भी शामिल हैं जिन पर कॉंग्रिस इसके चलते ना किवल राजनीतिक स्थिर्ता प्रभावित होती है बलकि समाज में विभाजन और असमानता को भी बढ़ावा देता है जातिवाद नहीं भारती समाज में किस फर्स्ट विभाजन बनाया है जिससे विभिन जातियों के बीच अविश्वास और संघर्ष प्यद यह प्रक्रिया राजनीतिक और इस्थिर्ता को जन्म देती है और विकास को बाधित करती है जातिवाद नाजीति के प्रभाव को समाप्त करने के लिए समाज में जागरुपता बढ़ाना और सक्षा के माध्यम से सुधार लाना आवश्चक है मीडिया और राजनीतिक दलो को जातिवाद को बढ़ावा देने वाले बायानों से दूर रहना चाहिए वहीं जातिवाद का प्रभाव और उसकी राजनीति कब तक चलती रहेगी यह समाज के जागरुपता इस्तर और राजनीतिक नेत्रुत्विक के जिम्मेदारी पर निर्भर करेगा फिलाल इसी के स साथ पेशे आज का सबीचा मन में हमेशा जीत की आस होनी चाहिए नसीब बदले या ना बदले वक्त जरूर बदलता है